अगर आप सावन के पवित्र दिनों में भगवान शिव के दर्शन करने की सोच रहे हैं तो उड़ीसा के titlagarh में स्थित इस भगवान शिव के मंदिर में आप दर्शन करने अवश्य आएं। उड़ीसा के जिस titlagarh में भगवान भोले का मंदिर है वो राज्य का सबसे गर्म क्षेत्र माना जाता है। titlagarh के कुम्हड़ा पहाड़ पर शिव पार्वती का मंदिर है। यहाँ पर पथरीली चट्टानों के चलते बहुत गर्मी है, लेकिन मंदिर के अंदर गर्मी का थोड़ा सा भी असर नहीं दिखाई देता, बल्कि मंदिर के अंदर तो ठंड ही ठंड है। ठंडी हवाओं का वातावरण केवल एक मंदिर तक ही रहता है। मंदिर के बाहर प्रचंड गर्मी और मंदिर के अंदर ठंड का एहसास। इस रहस्य को जानने के लिए बहुत कोशिशें हुई, लेकिन भोले शंकर की माया को तो भोले शंकर ही समझ सकते हैं और आज तक इसका निष्कर्ष कोई नहीं निकाल सका और यह आज तक राज ही बना हुआ है। ओडिशा के जिस titlagarh में भगवान भोले का मंदिर है वह राज्य का सबसे गर्म क्षेत्र और मंदिर के अंदर सबसे ठंडा इलाका। मंदिर के अंदर गर्मी का थोड़ा सा भी असर नहीं। आज तक ये राज कोई समझ नहीं सकता। इतनी ज़्यादा वहाँ पर गर्मी है कि कुछ लोग तो इतने परेशान हो सकते हैं कि मंदिर परिसर के बाहर खड़े खड़े उनके लिए वहाँ पर खड़े रहना तक कठिन है। भक्त गर्मी के मारे बुरा हाल हो जाता है, लेकिन जैसे ही मंदिर परिसर के अंदर वो पहुँचते हैं, गर्मी से एकदम से ठंड का एहसास होने लगता है और परेशान भक्त ठंड महसूस करने लगते हैं। पंडित बताते हैं कि कभी-कभी तो कंबल तक भी लेने पड़ते हैं, यानी कि इस रहस्य को तो कोई भी आज तक नहीं समझ सका। मंदिर के पुजारियों के मुताबिक मंदिर में भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती की मूर्ति से ही ठंडी हवा निकलती है, जो पूरे मंदिर परिसर को ठंडा रखती है। इसके अलावा पुजारियों का कहना है कि अक्सर ही गर्मियों में मंदिर का तापमान इतना गिर जाता है कि कंबल तक ओढ़ने पड़ते हैं। तो ये तो है भोलेनाथ की माया। अगर आप सावन के दिनों में यहाँ पर दर्शन करने जाएंगे तो उड़ीसा के titlagarh में जाकर भगवान शिव के मंदिर में उनके दर्शन अवश्य करें और भगवान की ऐसी अद्भुत और अनोखी विस्मयी कला का आप अवश्य अनुभव करें। आपको आगे भी हम ऐसे अलग-अलग मंदिर के बारे में जानकारी देते रहेंगे। कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट लिखें। D five Hindi को अवश्य subscribe करें और नई-नई जानकारियाँ, नए-नए स्थलों के बारे में जानकारियाँ लें।